बहुत स्वागत है आपका खेल का अड्डा में, मैं हूं आपके साथ सुदीप राजपूत। जी हां, आज हम बात करेंगे वर्ल्ड कप से पहले अचानक कैसे लड़खड़ाई पाकिस्तान की टीम, और वो पांच बड़े कारण जो हैं हम वो भी आपको बताएंगे। फिर वो चाहे दो स्टार तेज गेंदबाजों का चोटिल होना या नसीम के बाहर होते ही शाहीन अफरीदी का फ्लॉप शो, बड़ी टीमों के खिलाफ Babar Azam का बल्ला खामोश होना या फिर रेत के ढेर जैसा पाकिस्तान का मिडिल ऑर्डर बिखर जाना। वहीं अगर बात की जाए ओपनिंग जोड़ी का लगातार फ्लॉप प्रदर्शन। जी हां, हाल ही में हुए एशिया कप में पाकिस्तान क्रिकेट टीम की बुरी हालत हुई थी। बतौर नंबर वन टीम टूर्नामेंट में उतरने वाली Babar Azam की कप्तानी वाली पाकिस्तान टीम सुपर फोर से ही बाहर हो गई थी। जी हां, आइए जानते हैं टीम के अचानक लड़खड़ाने के पांच बड़े कारण जो वर्ल्ड कप में उनके लिए घातक हो सकते हैं। Babar Azam की कप्तानी वाली पाकिस्तान क्रिकेट टीम एशिया कप 2023 से पहले इस टीम को खिताब का प्रबल दावेदार माना जा रहा था, क्योंकि यह आईसीसी वनडे रैंकिंग में नंबर वन की पोजीशन पर काबिज थी। माना जा रहा था कि एशिया कप का फाइनल भारत और पाकिस्तान के बीच खेला जाएगा, जहां खिताबी मुकाबले में दोनों टीमों के बीच तगड़ी जंग होगी। मगर एशिया कप में इसके उल्टा ही देखने को मिला। आपको बता दें, एशिया कप में पाकिस्तान टीम ने कुल पांच मैच खेले, जिसमें से नेपाल और बांग्लादेश को ही हरा सकी। भारत के खिलाफ हुए एक मैच बारिश से धुल गया था। दो स्टार तेज गेंदबाजों का चोटिल होना, हमने बताया आपको कि पांच कारण बताएंगे। एशिया कप के दौरान पाकिस्तान टीम के दो स्टार तेज गेंदबाज चोटिल हो गए थे, जिसके कारण टीम को बड़ा झटका लगा था। भारत के खिलाफ मैच के दौरान नसीम शाह के कंधे पर चोट लगी। खबर है कि नसीम वर्ल्ड कप से बाहर हो सकते हैं। उनके अलावा हारिस रऊफ, यानी कि पाकिस्तान के जो मेन बॉलर हैं हारिस रऊफ, उनकी बॉलिंग से अच्छे-अच्छे टीम के खिलाड़ी खौफ खाते हैं। हारिस रऊफ भी भारत के खिलाफ मैच में चोटिल हो गए थे। उन्होंने सिर्फ पांच ओवर की गेंदबाजी की थी। हालांकि उनके वर्ल्ड कप में खेलने की उम्मीदें बरकरार हैं। वहीं बात की जाए नसीम के बाहर होते ही शाहीन का फ्लॉप शो। दरअसल पाकिस्तान टीम में तेज गेंदबाज शाहीन शाह अफरीदी के साथ नसीम शाह ओपनिंग बॉलिंग करते हैं। दिग्गजों का मानना है और देखा भी गया है, नसीम शाह विपक्षी टीम के बल्लेबाजों पर दबाव बनाते हैं। उनके खिलाफ रन बनाना बल्लेबाजों के लिए बेहद मुश्किल काम होता है। इसी वजह से बल्लेबाज शाहीन की बॉल पर रिस्क लेकर रन बनाने की कोशिश करते हैं, जिस कारण विकेट गंवा बैठते हैं। ऐसे में नसीम का दबाव के चलते शाहीन को विकेट मिलने के चांस होते हैं। नसीम के बाहर होने के बाद शाहीन भी फीके पड़ जाते हैं। एशिया कप के अलावा बाकी मैचों में यह साफ तौर पर देखा गया है। वहीं अगर बात की जाए Babar Azam की बड़ी टीमों के खिलाफ बाबर का बल्ला लगातार खामोश हुआ है। एशिया कप में पाकिस्तान टीम के कप्तान Babar Azam ने नेपाल के खिलाफ ताबड़तोड़ एक सौ इक्यावन रनों की शतकीय पारी खेली थी, मगर उसके बाद क्या, उसके बाद भारत और श्रीलंका जैसी बड़ी टीमों के खिलाफ उनका बल्ला खामोश ही रहा। जी हां, बांग्लादेश के खिलाफ वो 17 रन ही बना सके, जबकि भारत के खिलाफ 10 और श्रीलंकाई टीम के खिलाफ 29 रन ही बना सके। बड़ी टीमों के खिलाफ बाबर का यह फ्लॉप प्रदर्शन टीम के लिए सरदर्द बना हुआ है। अब पाकिस्तान टीम को भारत दौरे पर वर्ल्ड कप खेलना है। ऐसे में पाकिस्तान टीम मैनेजमेंट को इसको गंभीरता से देखना होगा, साथ ही बाबर को भी जमकर पसीना बहाना होगा। बात करेंगे रेत की तरह, बात करेंगे रेत के ढेर जैसा पाकिस्तान का मिडिल ऑर्डर। जी हां, बल्लेबाजों में पाकिस्तान क्रिकेट टीम का मिडिल ऑर्डर एकदम रेत के ढेर जैसा है। या पूरी तरह से विकेट कीपर बल्लेबाज मोहम्मद रिजवान और Babar Azam पर ही टिका होता है। इन दोनों के आउट होते ही पूरा मिडिल ऑर्डर रेत की ढेर जैसा ढह जाता है। एशिया कप में पाकिस्तान ने मिडिल ऑर्डर में आगा सलमान, सऊद शकील, अब्दुल्ला शफीक, मोहम्मद नवाज और मोहम्मद हारिस जैसे बल्लेबाजों को आजमाया, लेकिन कोई भी टीम को मजबूती नहीं दे सका। किसी मैच में इफ्तिखार अहमद ने अच्छी पारी खेली तो किसी मुकाबले में बाबर या रिजवान ने टीम को संभाला। यदि पाकिस्तान को वर्ल्ड कप में दमदार प्रदर्शन करना है तो मिडिल ऑर्डर में इफ्तिखार, बाबर, रिजवान के अलावा भी कम से कम दो मजबूत विकल्प तराशने होंगे। अब बात की जाए ओपनिंग जोड़ी की, क्योंकि पिछले कुछ समय से पाकिस्तान की जो ओपनिंग जोड़ी में जो दमखम दिखता था वो बिल्कुल लाचार, यानी कि आप ये कह सकते हैं बिल्कुल फिसड्डी साबित हो रहा है। पाकिस्तान क्रिकेट टीम में ओपनिंग जोड़ी भी एक बड़ी समस्या रही है। वनडे में फखर जमा के साथ इमामुल हक ओपनिंग में मोर्चा संभालते हैं, लेकिन यह भी अब तक बड़ी टीमों के खिलाफ कोई बड़े साझेदारी करने में नाकाम रहे। एशिया कप में इमाम चोटिल हो गए थे। इसके बाद श्रीलंका के खिलाफ आखिरी मैच में अब्दुल्ला शफीक से भी ओपनिंग कराई गई थी। उस मैच में शफीक ने 50 लगाई थी, पर फखर 4 रन पर ही आउट हो गए थे। भारत के खिलाफ भी 17 रन पर पहला विकेट गिरा। बांग्लादेश के खिलाफ 35 रनों की ओपनिंग साझेदारी हुई, जबकि नेपाल जैसी छोटी टीम ने भी 25 रनों पर दोनों ओपनर यानी कि फखर जमा और इमामुल को रोक दिया था, यानी कि पवेलियन भेज दिया था। अब आप सोच सकते हैं जिसके पास बाबर जैसा बैट्समैन हो, जो कि वनडे फॉर्मेट में विश्व के नंबर एक बल्लेबाज हों, मोहम्मद रिजवान हो, इफ्तिखार अहमद हो, इमामुल हक हो, वो टीम आखिर लड़खड़ा कैसे सकती है? जिसके पास हारिस राउफ जैसा बल्लेबाज हो, जिसके पास शाहीन शाह अफरीदी जैसा गेंदबाज हो, नसीम शाह जैसा गेंदबाज हो, जिससे शायद एक समय में विश्व क्रिकेट खौफ खाता था। अब देखने वाली बात यह होगी कि पाकिस्तान टीम जो एशिया कप में जो उनसे गलती हुई उसको सुधार पाता है या वर्ल्ड कप में निरंतर इसी पोजीशन पर वो खेलते रहते हैं, यानी कि जो बल्लेबाज हैं वो जिम्मेदारियां निभाएंगे, जो गेंदबाज हैं वो अपनी जिम्मेदारी निभाएंगे, कप्तान Babar Azam कुछ अपने आप को जिम्मेदार बताएंगे, ये आने वाला वक्त बताएगा। फिलहाल खेल के अड्डा में बस इतना ही। धन्यवाद।